विवर्स आज हम बना रहे हैं चिली चिकन इस रेस्टोरेंट इस्टाइल जिसकी रेसेपी यह है यह मैंने ली हूँ 300 गिराम यह 300-400 गिराम चिकन है बोलने से अब हम इसमें दालेंगे टेस्ट के हिसाब से नमक और आदा चमच काली मिल्च का पॉड़र आदा चमच वाइट पेपर पॉड़र आदा चमच वाइट विनिगर डालेंगे आदा चमच सोया सॉस दालेंगे इसमें एक चमच दालेंगे लाल मिर्ची छोटा वाला मैं अपने टेस्ट के हिसाब से दालना और मैं दो चमच कॉण फ्ला डाल रही हूँ एक चमच मेहदा डाल रही हूँ अब मैं दाल रही हूँ एक अंडा अब इसको अच्छा से मिलाएंगे यह मैंने अच्छा से मिला दिया अब इसको हम 30-35 मिनट रख देंगे ढ़के उसके बाद हम आगेगा करेंगे प्लीज आप लोग मेरे चैनल पर पहली बार है तो लाइक कीजिए सब्क्राइब पीजिए मुझे कमेंट्स में बताइए क् इसको मेरा के मसाला रखे थे अब मैं इसको फ्राइब करूंगी अब इसको फ्राइब करेंगे ऐसे करके एक पीस तेल गरम होगे अच्छा कासा यह हमारी चिकन प्राइब हो गई है इसको दो से तीन मिनट हो गए अब मैं इसको निकाल लूँगी और दूसरा बैस दालूँगी पिर मैं आगे का आपको बताती हूँ बार दिए इमें निकाल रही हूँ अब मैं इसका मसाला बनाने जा रही हूँ अब इसमें हम गिरेट करी हूए अद्रग डालेंगे थोड़ा सा लस्तन डालेंगे मैंने इससे कद्दू कस्छे कसली और थोड़ी भी प्यास डालेंगे इसको अच्छे से तोटे करेंगे अब इसमें ने डालेंगे चार से पांच हारी मंची इसको बीच में समयने चीरा लगाए पाढ़ के डालीगे अधरख लस्टन को अच्छे से पकाएंगे वीवर्स ये अधरख और लस्टन अच्छे अच्छे से पग गया है अब मैं जाल दीए हम ईक चमज सोया सूस ये एक चमज विनीगर है इसके अंडर ये डालेंगे एक देर चमच मैस में दाल दीए चिली सॉस और अब मैस में दाल दीए दो बड़े चमच टमाटर केचल अब मैस में दाल दीए सिमला मिर्ची और प्याज इसको हम अच्छे सोते करेंगे कि देखे किती अच्छी गुश्बू आ रही है अप लोग देख सकते हैं तो एक दम तेज आज पर पकाना है खाली हलका सा पकाना है ताकि सिम्णा मिल्ची और प्याज खाली हलका सा पके ज्यादा गले ना कि मैं मेरे तरीके तो बनाती हूं आपको जो तरीका अच्छा लगता है आप विवर्स यह हो गई अब हम इसमें डालेंगे हमारी चीकन इसको अच्छे से मिलाएंगे अब हम इसमें ने दो चमस्ट कॉन प्लायर ली हूं इसे पानी में गोल के रखते हूं थोड़ा थोड़ा करके हम इसमें डालेंगे इसकी सेलेरी डालेंगे थोड़ा थोड़ा करके हम डाल देंगे और अच्छे तरीके से चलाएंगे इसमें मैंने थोड़ा फूड कलर डाली अगर आपको नहीं डालना तो आप इसकिप कीजिएगा मेरी मिर्ची में कलर नहीं इसलिए कलर नहीं आ रहा था तो मैंने थोड़ा डाली हूँ यह देखिए हमारी चिली चिकन बनके रैडी हो गई है अब मैं बस आपको डिश आउट करके दिखाऊंगे अब हम इसमें थोड़े से सफेद तिल डालेंगे यह हमारी चिली चिकन बनके रैडी हो गई है प्लीज आप लोग मुझे लाइक कीजिए सब्क्राइब कीजिए और कमेंट्स में बताइए क्या आपको मेरी रैसिपिक ऐसी लग रही है मैं डिश आउट करके दिखाऊंगे यह हमारी चिली चिकन रैडी बनके रैडी हो गई है प्लीज आप लोग इससे बनाइए खाइए और मुझे दूआउ में याद रखिए यह देखिए आप इक इत्ती अच्छी बनिये जबर्दस मैं ऐसी बनाती हूँ एक दम जबर्दस बनिये